अधार दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही बेहतरीन फार्मूला जैसे बज़ुर्ग लोग कहते हैं कि उनके गुटनों में दर्द है कमर में दर्द है डिस्क में गैप आया है डिस्क प्रॉलम हो गई है जोड जोड दुटता है हड़ीयां कमजोर है केल्शियम की कमी ओगई है और उनका चलना फिरना मुश्किल हो गया है तो ऐसे बज़ुर्गों के लिए एक नविए तोफ़ा समझो या गिप्त समझो फायर वेज़ का तोफ़ा मेरी और से मैं अपने कीमती खजानों में से ये खजाना आपको दे रहा हूँ बहुत ही बहतरीन फार्मूला है बहुत अच्छे रिज़र्ट है तो दोस्तो नुस्खा नोट कीजिए आपने अश्वगंदा लेना है जिसको असगंद बोला जाता है 100 गरम लेनी है आपने और दोस्तो इसको गर पे लाना है इसको देसी गी में बूनना है गाए के देसी गी में और इसके अंदर आपने 50 गरम सौट बून करणाई इसके साथ में आपने पंसारी से लेकर मीटी संजा उसको भीख पॉडर करके 100 gram की मात्रा में इसमें मिक्स कर लेना है और इसमें अब मिश्री या देसी शक्र डाल सकते हैं जितना आपकी दवाई का वजन है उसके बराबर आपने मिश्री या देशी शकर डाल कर रख लेना है सुवे शाम आपने आदा से एक चमच पॉडर दूद के साथ या चाय के साथ लेना है इससे आपकी हड़ियां मजबूत होंगी और आपका कुबड़ापन या लंगड़ापन भी ठीक होगा आपके जोड़ों का दर्द ठीक होगा आपकी जो गुट्नों में ग्रीस कतम होगी हो बनने लगेगी वो पूरी हो जाएगी गुट्नों का दर्द समापत हो जाएगा अगर आपको पुराना कमरदर्द है आपको डिस्की प्रावलम है आप फिजियो थ्रेपिस्ट के पास जा जा के ठक चुके हैं हार चुके हैं सर्वाइकल स्कॉंडलाटिस की प्राउलम है उसको भी यह ठीक करेगा आपके वात रोगों को यह नश्ट करेगा कैल्चिम की कमियां पूरी करेगा हड़ियों में ताक्त बरेगा जोडों में ताक्त बरेगा आपके पठों को मजबूत करेगा अगर आपको यादाश की कमी है आपकी दमागी शक्ती कमजोर है उसको भी यह सही करेगा यह बहुत ही बहतरीन फार्मूला है बजुर्गों के लिए इस फार्मूले को बजुर्ग जोड़े ले सकते हैं मताएं भी ले सकती हैं बजुर्ग अंकल भी ले सकते हैं इसको सेवन करने से बहुत लाग मिलते हैं और जो जवान लोग हैं जिनको कमर दर्दी की शकायत है वो भी इसका इस्तिमाल कर सकते हैं तो दोस्तो इसका इस्तिमाल करें, खटी तली चीज़ों का प्रेज करें, मैदे की चीज़ें, बाइबादी चीज़ें आप प्रेज करें, और चाय का आप कम सेवन करें, और दूद का इस्तिमाल करें, आपके पेट में कबज रहती है, तो मेरे कबज वाले फार्मने आप दे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले बैल आइकन के बटन दबा ले तो मिलते हैं किसी और वीडियो में थेंक यू